आज के इस वीडियो में हम कक्षा सात और कक्षा छः की जो गणित की कार्यपुस्तिका है, ब्रिज कार्यपुस्तिका, जो इसका नाम है प्रवाह टू ब्रिज कार्यपुस्तिका गणित कक्षा छः और सात, कक्षा छः के लिए भी है और ये कक्षा सात के लिए भी है, दोनों के लिए एक ही वर्कबुक है। और इस वर्कबुक का आज के वीडियो में हम Karypatrak नंबर तीन, Karypatrak नंबर चार और Karypatrak नंबर पाँच और Karypatrak नंबर छः, ये चार Karypatrak इस वीडियो में हम सोल्व करेंगे, इनके आंसर आपको बताया जाएगा। इससे पहले हमने जो Karypatrak नंबर एक है वो सोल्व कर लिया है, उसका वीडियो आपको मिल जाएगा नीचे प्लेलिस्ट में। और ये भी हमने कर लिया था Karypatrak नंबर दो भी। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे Karypatrak नंबर तीन, जिसके अंदर हम सीखेंगे भिन्न के बारे में, यानी फ्रैक्शन, दक्षता क्या है इसकी, भिन्न की अवधारणा की समझ विकसित करवाना। तो सबसे पहला क्वेश्चन आपका इसमें है रिक्त स्थानों की पूर्ति करनी है। इससे पहले आपको थोड़ा सा इसमें समझ लेना है कि जैसे ये एक वृत्त है, ये एक कोई गोला है, इसको हमने चार भागों में बांट दिए हैं, ये चार भाग हो गए इसके। और फिर इस चार भाग के बाद बांटने के बाद में किसी एक भाग में इसके अंदर कलर भरा हुआ है, तो आपको इसको भिन्न के रूप में दर्शाना है। भिन्न के रूप में बताने के लिए हम क्या करेंगे, एक लाइन खींचेंगे और इस पूरे भाग, इस गोले के कितने भाग हो गए टोटल, एक दो तीन चार भाग है, तो हमने चार नीचे लिखे। और कितने भाग में छाया भर रखी, तो हमने एक भाग में छाया भर रखी है। तो छायांकित भाग का जो भिन्न बनेगा वो एक बटा चार, इसको बोलेंगे हम एक बटा चार। ये ऊपर एक के नीचे वाली जो लाइन है इसको हम बटा बोलेंगे और नीचे ये वापस चार है। ऊपर का जो एक है इसको हिंदी में अंश कहते हैं, इस एक को ऊपर वाली संख्या को अंश कहते हैं और नीचे जो इस लिखी हुई संख्या है इसको हम हर कहते हैं। ऊपर अंश होता है, ये नीचे हर होता है। तो भिन्न का जो कुल लिखने का तरीका है कि छायांकित भागों की संख्या बटे कुल भागों की संख्या, इस प्रकार से इसका ये सूत्र होता है। तो हम इसमें से कुछ भाग हैं जिसमें हम लिख के देख लेते हैं। जैसे कोई वृत्त है, इसको हमने चार भागों में बांट दिया है और उसके एक भाग में छाया बना दी है, तो हमें बताना है कि उसका भिन्न क्या बनेगा, तो उसका भिन्न बनेगा एक बटा चार, एक बटा चार बन जाएगा। इसका अंश यानी कि ऊपर वाली संख्या क्या है, एक है। हर यानी कि नीचे वाली संख्या क्या है, चार है। तो हमने यहाँ पे लिख लिया ये सभी कि कुल चार भाग होते हैं, इसमें से एक भाग में कलर भर दिया तो एक बटा चार भाग हो गया। फिर ऊपर वाले को अंश कहते हैं और नीचे वाले को हर कहते हैं, तो एक तो इसका अंश है और चार इसका हर है। फिर टोटल जैसे कोई आकृति है जिसके बारह भाग बना रखे हैं और बारह में से पाँच भाग में छाया भर रखी हैं, तो कुल भाग तो हम नीचे लिखेंगे, बारह तो नीचे लिखेंगे और ऊपर लिखेंगे इसके जितने भागों में हमें छाया भर रखी है। तो इसकी जो भिन्न बनेगी बारह और पाँच की, इसकी बनेगी पाँच बटे बारह। ऊपर वाले को अंश कहते हैं तो ये हमारा पाँच अंश हो जाएगा, नीचे वाले को हर कहते हैं तो इसमें बारह हर हो जाएगा। इसी प्रकार से आठ और छः दे रखा है, तो आठ और छः में ये हो जाएगा छः बटा आठ। कुल भाग बड़ी संख्या नीचे आती है और छोटी संख्या ऊपर आती है, तो ये हो जाएगा छः बटा आठ। इसमें छः अंश है और आठ इसमें हर हैं। फिर पाँच और ये दे रखा है इसमें एक भिन्न दे रखी है तीन बटा पाँच। तो इसमें ऊपर वाला तो होता है छायांकित भाग, तो इसमें भरेंगे तीन, और ये कुल भाग इसमें दे रखे पाँच, तो यहाँ भर देंगे पाँच। अंश कितना है तो तीन है और हर कितना है तो पाँच है। फिर पाँच बटा सात में पाँच इसका छायांकित भाग है और सात इसके कुल भाग है, और अंश कितना है पाँच है और हर कितना है सात है। इसी प्रकार से किसी भिन्न का अंश तीन है तो और हर इसका आठ है तो वो भिन्न क्या बनेगी तीन बटा आठ। इसका मतलब कुल कितने भाग हो गए इसके आठ हो गए, छाएँ कितने में है तीन में है। सेम इसी प्रकार से किसी भिन्न का जो अंश है वो सात है तो सात लिखेंगे, हर इसमें दस है तो बटे में दस लिखेंगे। कुल कितने भाग है तो इसमें दस भाग है, छाएँ कितने में तो इसमें सात में है। इस प्रकार से इस Karypatrak नंबर तीन में हमने भिन्न के बारे में समझा। भिन्न कोई सी भी हो सकती है, जैसे तीन बटा चार, तो टोटल इसके चार भाग हो गए और इसमें से तीन भाग में छाया भर रखी हैं। तो छायांकित भाग का मान इसमें तीन है और टोटल इसमें चार खंड है। तो इसको लिखेंगे हम तीन बटा चार, हिंदी में बोलेंगे इसको तीन बटा चार, हिंदी में भी इसको ऐसे ही लिखते हैं तीन बटा चार। ये इसका अंश है जो तीन है, अंश तो है इसमें तीन और हर है इसका चार। तो ये हो गया आपका Karypatrak नंबर तीन। अब हम इसका Karypatrak नंबर चार देखेंगे। इसमें आपको चित्र अथवा वस्तुओं का जो समूह दे रखा है, इसमें आपको आधा भाग, एक चौथाई भाग और तीन चौथाई भाग को पहचान करके इसमें कलर भरना है। जैसे इसमें नीचे दिए गए, पहला है इसमें नीचे दिए गए समूह चित्रों में आधे भाग में आपको कलर भरना है, छाया भरनी है। तो आधे का मतलब जैसे ये दो है तो दो में से एक में कलर भरना है, दो में से एक में कलर भर दिया, ये दो में से एक में कलर भर दिया, ये दो में से एक में कलर भर दिया। यानी कि टोटल कितने हैं, एक दो तीन चार पाँच छः, तो छः के आधे कितने हो गए तीन, तो छः में से तीन में आपको कलर भरना है। इसी प्रकार से इसमें देखो ये टोटल कितने हैं, चार है तो चार में से हमने दो में भर दिया, ये भी चार है तो चार में से दो में भर दिया, ये भी चार है तो चार में हमने दो दो में भर दिया। टोटल है इसमें बारह और हमने कलर भरना है हमें छः में, तो बारह में से हम छः में कलर भर रहे हैं तो छः बटा बारह इसका जो छायांकित भाग हो जाएगा। ये चार मछलियाँ हैं, इसमें से दो में कलर भर दो, ये दो में से एक में भर जाए, इन दो में से एक में भर जाए, तो इन चार मछलियों में से किन्हीं दो में आपको कलर भरना है। फिर आपका दूसरा प्रश्न आता है इसमें, प्रश्न संख्या दो। प्रश्न संख्या दो में आपको एक चौथाई, एक चौथाई का मतलब होता है एक चार, इसको हिंदी में कहते हैं एक चौथाई, इसको हिंदी में एक चौथाई कहते हैं। और एक बटा दो को मतलब होता है आधा, और एक बटा चार का मतलब होता है एक चौथाई। तो एक चौथाई में इसमें कलर भरना है, यानी कि चार में से एक में कलर भरना है। ये चार हैं, इनमें से एक के अंदर कलर भरना है, तो हमने इसके अंदर कलर भर दिया है। ये देखो ये चार है ऊपर, इसमें से एक में कलर भर दिया, ये चार है नीचे तो इसमें भी एक के अंदर कलर भर दिया। टोटल आठ हो गए, तो आठ में से हमने दो के अंदर कलर भर दिया, तो दो बटा आठ इसका मतलब भी एक बटा चार ही होता है।
ये चार है, इसमें से एक में कलर भर दिया, ये चार इसमें से एक में कलर भर दिया, ये चार इसमें से एक में कलर भर दिया। कुल मिला के बारह फूल फूल बन रहे हैं, इसमें से हमने तीन में कलर भरा तो तीन बटा बारह हो जाएगा इसका। फिर आपका तीसरा प्रश्न है कि तीन चौथाई, ये होता है तीन चौथाई, तीन बटा चार को हिंदी में तीन चौथाई कहते हैं। यानी कि टोटल जितनी भी आकृतियाँ बन रही हैं इसमें से चार में से तीन में कलर भरना है। ये चार है तो इसमें से तीन में कलर भरो, तो ये चार इसमें से तीन में, इनमें कलर भर देना है, इन तीनों में कलर भर देना, इन तीनों में कलर भर देना। फिर इधर देखो, इधर तो पाँच हो रहे तो पाँच में से तो हम भर नहीं सकते। इधर देखो, इधर है जो हमारा चार में से तीन में भर दो, इधर चार है तो चार में से इन तीनों में भर दो, ये तीनों कलर भर दो, ये तीनों और ये तीनों, और ये ऊपर के तीनों में कलर भर देना तीन, तो ये हो जाएंगे पाँच दस पंद्रह और दस पाँच बीस। तो ये टोटल बीस है, इनमें से आपके पंद्रह में कलर भरना है। इसी प्रकार से आपका जो ये कितनी दे रखे, ये दे रखे छः, तो छः में से तो नहीं भरेंगे हम, ये चार वाला भरेंगे, इधर वाला। तो ये चार हो रहे हैं तो चार में से ऊपर के तीन में कलर भर दो, इन तीनों में कलर तीन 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 और तीन, इस प्रकार से इसके अंदर कलर भरना है। तो ये टोटल जितने भी हो रहे चौबीस, इसमें से अठारह में कलर भर जाएगा, तो अठारह बटे चौबीस ये भी तीन चौथाई के बराबर ही होता है। फिर चौथे में आपको दो चौथाई भाग में रंग भरना है। दो चौथाई का मतलब चार में से दो, ठीक है, दो चौथाई का मतलब चार में से दो, तो चार में से दो में भर दो। तो जैसे ये चार ले लेते शुरू के, इनमें से दो में कलर भर दो, ये चार हैं, इनमें से इन ऊपर के दो में कलर भर दो, ये इधर साइड वाले दो में कलर भर दो, दो में कलर भरना है। इसी प्रकार से आगे के जो वापस ये चार है, इनमें दो में कलर भर दो, और फिर आगे के चार है, इनमें वापस दो में कलर भर दो, फिर आगे के चार इनमें दो में कलर भर दो। तो चार चार के समूह बनाकर उनमें से दो दो में कलर भर देना। ये ऊपर की जो पूरी लाइन है वो कलर में आ जाएगी, ठीक है, ये पूरी कलर में अब कर देना, नीचे खाली छोड़ देना, तो ये दो चौथाई हो जाएगी। इसी प्रकार से ये वाला जो है इसमें आपके टोटल ये चार हैं, तो चार में से दो में कलर भर दो, ये टोटल कितने हैं, चार हैं, तो इन चार में से इन दो में कलर भर दो ऊपर। फिर आगे की वापस चार हैं, तो इनमें दो में कलर भर दो, इन दो में कलर। इसी प्रकार से नेक्स्ट वापस चार, तो इसमें दो में कलर भर दो, ये दो और ये दो। इस प्रकार से दो लाइनें ऊपर कलर की आ जाएगी और दो लाइनें नीचे खाली छूट जाएगी। ये टेलीफोन है आपका, ये आपकी गेंद है। तो इस प्रकार है जिसमें दो चौथाई आपको भरना है, दो चौथाई, इसको हिंदी में कहते हैं दो चौथाई। ये एक बटा तीन होता है, इसको हिंदी में एक तिहाई कहते हैं। फिर आपके पांचवें Karypatrak में आपको भिन्नों की तुलना करके उनका घटते और बढ़ते क्रम में लिखना है। जैसे दो डिब्बे, दो गोले बना रखे हैं, दोनों को चार चार बराबर भागों में बांट रखा है। इसमें भी एक भाग में कलर भर रखा है, इसमें भी एक भाग में कलर भर रखा है। इसका मतलब दोनों बराबर, तो बीच में हमें बराबर का निशान लगाना है। और इसके दो निशान होते हैं, ये बड़ा, ये ये छोटे बड़े का। तो जिस तरफ दो मुंह खुले होते हैं उस तरफ जो बड़ी संख्या होती है। जैसे ये दो और तीन है तो तीन इसमें बड़े, तो तीन की तरफ दो मुंह होंगे, एक मुंह छोटी संख्या की तरफ होता है।
फिर इसमें है देखो आपके चार भाग बना रखे हैं इस डिब्बे के, इसमें से दो में कलर भर रखा है तो इसकी भिन्न बनेगी दो बटा चार। ये तीन चार भाग है, इनमें से तीन में कलर भर रखा है तो तीन बटा चार है। तो इसमें से बड़ा कौन है, ये चार, चार में से तीन बड़े हो जाएंगे, चार में से दो छोटे हैं तो ये वाला अंदर आ जाएगा। तो यहाँ पे निशान लगेगा, ये दो बटा चार और तीन बटा चार में ये दो बटा चार छोटा है और तीन बटा चार बड़ा है। इसी प्रकार से इसके टोटल आठ भाग है और इसके भी टोटल आठ भाग है। इसमें पाँच में कलर भर रखा है, इसमें तीन में ही कलर भर रखा है, तो पाँच वाला बड़ा हो जाएगा, तो ये पाँच बटा आठ बड़ा है और तीन बटा आठ छोटा है, तो इधर वाला निशान ऐसे लगेगा ये। फिर इसके समान भिन्न वाले आपको छायांकित करना है, जैसे ये है तीन में से एक, तीन में से एक, तो तीन में से एक कौन सा मिल रहा है आपके, ये तीन में से एक ये त्रिभुज वाला मिल रहा है इधर, तीन में से एक इसमें कलर भर रखा है। ये जैसे चार में से एक है तो ये भी चार में से एक है, इसमें मिलान कर लेना है। ये चार में से दो है तो ये आठ में से, अच्छा ये चार में से दो है, इस प्रकार से इसको यहाँ पे मिलान कर लेना है। ये चार में से दो तो दो में से एक, इस प्रकार से इसमें आधे को मिलान करना है। ये आठ में से एक, ये आठ में से एक और ये आपका इस प्रकार से इसको यहाँ पे मिलान कर लेना है। तो ये आपकी Karypatrak हो जाएगी। फिर आपका Karypatrak नंबर छः, Karypatrak छः में आपको भिन्न की तुलना करनी है, भिन्न को छोटी और बड़ी बतानी है। तो देखो भिन्न को छोटी और आसान है, नीचे संख्या अगर एक जैसी मिल जाए, सभी के नीचे संख्या एक जैसी मिल जाए, जैसे ये तीन भिन्न लिख रहे हैं हम यहाँ पे, पाँच पाँच और इसके भी पाँच, इसका एक है, इसका दो है और इसका तीन है। तो नीचे अगर संख्या एक जैसी है, जैसे पाँच पाँच और पाँच, फिर इनमें से बड़ी भिन्न कौन सी होगी, तो जिसके ऊपर बड़ी संख्या होती है, नीचे बराबर है तो जिसके ऊपर बड़ी संख्या होगी वो भिन्न हमारी बड़ी होती है। तो देखो पाँच, एक बटा पाँच है, दो बटा पाँच है और तीन बटा पाँच है, इनमें बड़ी भिन्न कौन सी हो जाएगी, ये तीन बटा पाँच, क्योंकि नीचे तो संख्या बराबर है पाँच पाँच पाँच, ऊपर जो संख्या बड़ी होती है वो हमारी बड़ी संख्या हो जाती है। छोटी पूछे तो जो संख्या ऊपर छोटी होती है वो हमारी छोटी हो जाएगी। तो कर लेते हैं ये पहला प्रश्न, इसमें दी गई भिन्नों में से सबसे बड़ी भिन्न का घेरा लगाना है। देखो दो दो तो सबके नीचे है, ऊपर इसके तीन है, इसके एक है और इसके पाँच है, तो पाँच बटा दो सबसे बड़ा होगा। इसमें तीन तीन और तीन है, चार दो एक, तो ये चार वाला सबसे बड़ा हो जाएगा। इसी प्रकार से ये सात वाला है, सात सात सात, तो पाँच दो और छः, इनमें से छः वाला जो सबसे बड़ा है तो सबसे बड़ा छः बटा सात होगा। ये आठ आठ और आठ, चार पाँच और तीन, तो ये पाँच बटा आठ इसमें सबसे बड़ा है। तो ये इस प्रकार से इसमें बड़ी हो जाएंगी। फिर आपकी ये छः वाला है तो छः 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 एक पाँच तीन, तो ये पाँच बटा छः सबसे बड़े हैं। चार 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 चार, तो पाँच तीन एक, इनमें से ये पाँच है, ये सबसे बड़ी है। इस प्रकार से इसके जो बड़ी घात भिन्न है उसके ऊपर आपको गोला बनाना है। और दूसरे प्रश्न में आपको जो सबसे छोटी भिन्न है उसके ऊपर गोला बनाना है।
तो छोटी संख्या के ऊपर, छोटी भिन्न के ऊपर गोला बनाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा कि नीचे संख्या एक जैसी है तो सबकी एक जैसी नीचे संख्या नौ नौ नौ, ऊपर संख्या देखनी पड़ेगी पाँच सात और नौ। पाँच सात और नौ में से कौन छोटा है? पाँच सात और नौ में से पाँच छोटा, ये तो पाँच बटा नौ सबसे छोटी हो जाएगी, तो ये पाँच बटा नौ सबसे छोटी है। इसी प्रकार से ग्यारह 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 इसमें और ऊपर चार नौ और दो है तो दो सबसे छोटे हैं, तो दो बटा ग्यारह के ऊपर आपको गोला बनाना है, छोटा सा निशान लगाना है इसके ऊपर। और फिर ये एक बटा पाँच, सात बटा पाँच, पाँच बटा पाँच, तो एक बटा पाँच सबसे छोटा है। तीन बटा दस, पाँच बटा दस, सात बटा दस, तो तीन बटा दस इसमें छोटा है। और सात बटा सात बटा सात, नौ बटा सात, पाँच बटा सात, तो पाँच बटा सात सबसे छोटा है। पाँच बटा छः, सात बटा छः, ग्यारह बटा छः, तो पाँच बटा छः सबसे छोटा है। तो जो सबसे छोटी है इसके ऊपर आपको राइट का निशान लगाना है, इस प्रकार से इसके ऊपर राइट का निशान कर देना है। तो ये आपकी Karypatrak जो छः है उसका दूसरा सवाल है। अब हम Karypatrak छः का आपके तीसरा सवाल देखते हैं। भिन्नों को घटते क्रम में लिखना है। तो आपको इसी प्रकार से पूरी गणित की जो आपकी कार्यपुस्तिका है का वर्कबुक है वो आपको सोल्व मिल जाएगी। आपको नीचे आपको प्लेलिस्ट दे रखी है, वहाँ पे सारे वीडियो मिल जाएंगे आपको, तो वो आप सभी वीडियो मिलाकर आप अपनी वर्कबुक को भर सकते हैं और समझ सकते हैं। हिंदी गणित के अलावा आपको हिंदी की और अंग्रेजी की जो वर्कबुक है उसका भी आपको solution मिलेगा। और कुछ ही दिनों बाद में आपके विज्ञान के वीडियो भी आने वाले हैं, तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, आप अच्छे मार्क्स प्राप्त कर सकते हैं। तीसरा जो आपका सवाल है इसमें आपको भिन्नों को घटते क्रम में लिखना है, जैसे तीन बटा पाँच, एक बटा पाँच और चार बटा पाँच। इनमें से आपको देखना है कि सबसे छोटी भिन्न कौन सी है। तो सबसे छोटी भिन्न कौन सी हो जाएगी इसमें? अच्छा, घटते क्रम में लिखना है तो आपको सबसे बड़ी पहले लिखनी पड़ेगी। तो देखो सबसे नीचे तो बराबर है, ऊपर संख्या एक तीन और चार है, तो सबसे बड़ा कौन सा हो जाएगा? चार बटा पाँच। तो ये लिखा हमने चार बटा पाँच। फिर उससे छोटा होगा तीन बटा पाँच, तो तीन बटा पाँच। फिर उससे छोटा हो जाएगा एक बटा पाँच, तो एक बटा पाँच। इसको हम इस प्रकार बता सकते हैं, ये सबसे बड़ी, इससे बड़ी ये, और सबसे छोटी एक बटा पाँच, सबसे बड़ी चार बटा पाँच। इसी प्रकार से ये चार बटा सात, तीन बटा सात और सात बटा छः, छः बटा सात, तो ये छः बटा सात सबसे पहले आएगा, फिर यहाँ पे आ जाएगा चार बटा सात, फिर यहाँ पे आ जाएगा तीन बटा सात। तो इस प्रकार से इसको लिख लेना है। तो सबसे पहले छः बटा सात आएगा, फिर चार बटा सात आएगा, फिर तीन बटा सात। तो एक दो और तीन, इस प्रकार से नंबर की वाइज आपको लिखनी है। इनको बढ़ते क्रम में लिखना है। बढ़ते क्रम का मतलब पहले छोटी फिर बाद में बड़ी। तो एक बटा पाँच, पाँच बटा पाँच और तीन बटा पाँच। पाँच पाँच तो सबके नीचे लिख लो बराबर ही है, फिर एक तीन और पाँच लिख देना। इनमें चार चार सबके नीचे लिख लेना और ऊपर एक दो तीन लिख लेना, एक दो और तीन। इस प्रकार से ये भिन्न जो इसमें सबसे छोटी और सबसे बड़ी के क्रम में हम लिख लेंगे। अगले वीडियो में आपका जो Karypatrak नंबर सात है, जिसमें हम अंकों में लिखना अंकों में शब्दों में लिखना सीखेंगे। तो Karypatrak सात और आठ नौ, ये सभी आपको एक ही वीडियो में मिल जाएंगे। तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और बाकी के जो आपकी क्लास के दोस्त हैं आपके, उनके साथ में भी ये वीडियो शेयर ज़रूर करना। और इससे पहले का जो Karypatrak नंबर एक और दो है उसको भी आपको देखना है, उसकी भी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो प्लेलिस्ट दे रखी है वहाँ पे आपको मिल जाएगी। नहीं हो तो आप प्लेलिस्ट में जाके कक्षा छः और सात की गणित की कार्यपुस्तिका का हल, वो वाला प्लेलिस्ट है, उसमें आपको सारे के सारे वीडियो मिल जाएंगे। और गणित और इसके अंग्रेजी हिंदी के अलावा आपके विज्ञान के वीडियो भी आने वाले हैं, तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके रख लेना। गणित में आपको बिना किसी ट्यूशन के आपको जो अच्छे अंक प्राप्त होंगे अगर आप जो निरंतर यहाँ पे जुड़े रहेंगे तो। तो मिलते हैं आपको अगले वीडियो में एक अगले Karypatrak यानी कि Karypatrak नंबर जो आपका सात है उसमें आपको मिलेंगे। तब तक जय हिंद, जय भारत।